Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे fluid and crystallized intelligence जो है आपकी क्या होती है, जिसको हम कहते हैं तरल और ठोस बुद्धि। ठीक है, Raymond कैटल की आपकी ये थ्योरी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग थ्योरी है, देखते हैं इसको क्या है ये। ठीक है, Cattell propose that there were two overall abilities people have. इन्होंने क्या कहा है, कैटल ने दो समग्र क्षमताएं आप में प्रस्तावित की हैं, जो कि क्या है, fluid intelligence और crystallized intelligence. फ्लूइड को हम क्या कहते हैं हिंदी में, द्रव्य बुद्धि या फिर तरल बुद्धि भी कहते हैं। ठीक है, और क्रिस्टलाइज को हम कहते हैं ठोस बुद्धि। ठीक है, तो दोनों क्या है बेसिकली, जो आपके Raymond कैटल है उनका ये मानना है कि अगर आपकी लाइफ में कोई भी ऑन the spot कोई प्रॉब्लम आती है और उसका आप मतलब कि कोई न्यू सिचुएशन आती है, कोई न्यू प्रॉब्लम आती है, उसके लिए जो आप अपनी इंटेलिजेंस यूज़ करते हैं वो होती है आपकी fluid intelligence. यानी कि कोई भी नई परिस्थिति में ऑन the spot जब आप कोई सोल्यूशन मतलब ढूंढते हैं उसका, तो उसमें आपकी fluid intelligence यूज़ होती है। यानी कि यहाँ पर क्या होता है, आप दिशाओं में सोचते हैं, डाइवर्जेंट थिंकिंग आपकी यूज़ होती है यहाँ पर। Crystallized intelligence क्या होती है, जो कि आपके सामने कुछ प्रॉब्लम्स है जो आज से पहले आ चुकी है और उसका आपको एक्सपीरियंस हो चुका है, यानी कि जो चीज़ें आप अपने एक्सपीरियंस से सीखते हैं वो आपकी crystallized intelligence वहाँ पर यूज़ होती है। यानी कहते हैं ना हम लोग कि वक्त के साथ साथ आप चीज़ें सीखते हैं, अपने एक्सपीरियंस से सीखते हैं, अनुभव से सीखते हैं, समाज में रहते रहते अपने कल्चर से, सोसाइटी से बहुत सारी चीज़ें जो हम सीखते हैं वो आपकी उसमें क्या यूज़ होती है, फिर crystallized intelligence उसमें यूज़ होती है। इसीलिए ये माना जाता है कि fluid intelligence जो है आपकी, वो आपकी एज के साथ साथ क्या होगी, आपकी एज के साथ साथ कम होती जाएगी। भाई आप देखेंगे जो, क्योंकि ये माना गया कि ये जो है वो हेरिडिटी से जुड़ी हुई है आपकी, ये आपको हेरिडिटी से मिलती है। तो जो चीज़ आपको हेरिडिटी से मिली, जैसे आपका कॉग्निटिव है या फिर कोई और चीज़ है, तो वो क्या होगा, जैसे आपका मेंटल लेवल है तो वो धीरे धीरे एज के साथ में क्या होगा, आपका कम होता जाएगा। हम कहते हैं ना भाई कि मेरी तो ना उम्र हो गई है, चीज़ें भूलने लगा हूँ मैं तो, या मतलब हमारे मम्मी वगैरह कहते हैं कि आज भाई एज होगी मेरी तो मैं तो काफ़ी चीज़ें भूलने लगी हूँ अब। तो क्या होगा, एज के साथ साथ ये आपकी कम होती जाएगी। जब आप एडोलेसेंस के टाइम पे होते हैं तो ये आपकी पीक पे होती है चीज़ें, जो आपको बहुत जल्दी आप किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ऐसे निकाल लेते हैं, बहुत सारी दिशाओं में सोच पाते हैं। Crystallized intelligence क्या है, वक्त के साथ साथ ये बढ़ती है। जैसे मतलब हमने सुना होगा ना, जैसे वो कई लोग जैसे कहते हैं बड़े बुजुर्ग हमारे कि हमने धूप में बाल सफ़ेद नहीं किए हैं, ये मतलब तजुर्बा है हमारी उम्र का, तो वो चीज़ है crystallized intelligence. यानी कि जो आप काम करते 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 जो सीखते हैं, जिसका आपको एक्सपीरियंस होता है, जो नॉलेज आपके पास है, जो स्किल आपके पास है, जो इन्फॉर्मेशन आपके पास है, उसमें आपकी crystallized intelligence जो यूज़ होती है, इसलिए ये जो है एक उम्र के बाद में बढ़ती है ये आपकी। ठीक है, देखते हैं इसको और समझते हैं थोड़ा सा। तो crystallized intelligence क्या है, देखिए, fluid intelligence, the ability to solve our new problem that comes to us without any previous instruction or information is called fluid intelligence. यानी कि जो नई समस्याएं हमारे सामने आती है, ठीक है, नई समस्याएं यानी कि जिसकी हमें पहले से नॉलेज नहीं है कि ऐसी कोई प्रॉब्लम आ भी सकती है। ठीक है, यानी कि हमारी नई समस्याओं को हल करने की वो क्षमता जो हमको बिना किसी पिछले जानकारी के या निर्देश के आती है, उसे तरल बुद्धि कहा जाता है। ठीक है, क्या है? It is the innate natural element of intelligence that is determined by the inheritance of a person. कहते हैं कि ये बुद्धि का जन्मजात वो प्राकृतिक तत्व है जो व्यक्ति के वंशानुक्रम द्वारा निर्धारित होता है। जो एक क्वेश्चन यहाँ से आपका बनता है कि fluid intelligence अगर आपसे पूछा जाए तो क्या होती है, वो हेरिडिटी से आपकी निर्धारित होती है। ठीक है, the ability to think on the spot and solve problem, मतलब कि मौके पर सोचना और समस्याओं को हल करने की क्षमता जो आपकी कहाँ आएगी, वो आपकी fluid intelligence में आएगी। ठीक है, एग्जाम्पल अगर हम लें तो ये रीजनिंग का सम है। अगर आपके पेपर में जैसे कि रीजनिंग आती है तो बाकी सब्जेक्ट्स अगर आप जैसे CTET का पेपर देने जाते हैं तो वहाँ पर आपको fluid intelligence यूज़ नहीं करनी, क्योंकि आपको उसका एक पैटर्न पता है, आपको उसका एक सिलेबस पता है, आपको तैयारी है उसकी। लेकिन जहाँ तक आपके रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं कुछ इस तरीके के जो आपके आजकल व्हाट्सएप पे भी बहुत चलते हैं, है ना, इस तरीके का कोई क्वेश्चन आपको अचानक से भेज दिया जाता है तो यहाँ क्या होगा, आपकी fluid intelligence यूज होगी, क्योंकि आपको ऑन the spot इसका सोल्यूशन निकालना है और ये आपके लिए एक नई प्रॉब्लम है, इसके लिए आपको नई तरीके से सोचना पड़ेगा। ठीक है, तो ये आपकी fluid intelligence में आता है। नेक्स्ट होता है आपका crystallized intelligence. Crystallized intelligence is the store of information, skills, strategies that people have acquired through education and prior experience and through their previous use of fluid intelligence. यानी fluid intelligence को यूज करते करते भाई नई सिचुएशन आई, आपकी वहां पे fluid intelligence लगी, फिर आपने उस सिचुएशन में बार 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 उसको डील किया, तो क्या हुआ, आपकी वो क्या होगी, स्किल बन गई, एक स्ट्रेटजी आपको आ गई उससे रिलेटेड, तो तब वो क्या होगी, आपकी क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस बन जाएगी। यानी कि कोई लर्नड इंफॉर्मेशन जो आपके पास में होती है उसमें आपकी क्रिस्टलाइज जो इंटेलिजेंस है वो यूज होती है। जैसे जैसे आप चीज़ें सीखते जाते हैं आपके अंदर एक स्किल आती जाती है, तब उस चीज़ को आप करेंगे तो क्या होगी, आपकी crystallized intelligence होगी। जो ज्ञान हमें पढ़कर और अनुभव से आता है उसे ठोस बुद्धि कहते हैं। अनुभव पर आधारित होने के कारण समय के साथ इस बुद्धि का विकास होता है। जैसे कहते हैं ना कि भाई हमारे एक्सपीरियंस से जो है ये चीज़ बढ़ती है, तो जैसे जैसे हम किसी चीज़ में एक्सपीरियंस करते हैं वो चीज़ हमें आती चली जाती है। जैसे कि हम कहते हैं ना, जैसे फर्स्ट टाइम गाड़ी चलाते हैं तो हमें नहीं आती होती है, उस टाइम हमारी fluid intelligence यूज़ होती है। जैसे जैसे हम उसको चलाने लग जाते हैं तो बहुत ही उसके साथ में हम लोग क्या करते हैं, फ्री हो जाते हैं, एकदम बढ़िया से चला लेते हैं उसको बिना किसी हेजिटेशन के। तो उसमें क्या होगा, फिर वो क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस में चेंज हो जाती है। जैसे कि अगर आपसे पूछ लिया जाए भारत की राजधानी का नाम क्या है, इसके लिए आपको fluid intelligence लगाने की जरूरत नहीं है, ये एक इंफॉर्मेशन है जो आपको पता है ऑलरेडी। तो आपको पता है कि भारत की राजधानी का नाम दिल्ली है, तो यहाँ क्या होगा, आपकी क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस यूज होगी। ठीक है, यहाँ पर जो आपकी लाइफ की प्रॉब्लम्स होती है ना, उसके लिए दोनों तरह की बुद्धि की ही जरूरत होती है। जब नई प्रॉब्लम आती है तो fluid intelligence, जब प्रॉब्लम्स आपके सामने वो कंटिन्यूस आती है तो आप उसमें थोड़ा सा स्किल्ड हो जाते हैं, आप उसके अंदर थोड़ा लर्न हो जाती है आपको इन्फॉर्मेशन, तो वो आपकी क्रिस्टलाइज बुद्धि आपकी वहां पर यूज होती है। ये आपकी क्या होती है, कंटिन्यूस इंक्रीज मिडल अडल्टहुड, ये आपकी क्या है, इंक्रीज होती है बिल्कुल, ठीक है, टाइम के साथ साथ। जैसे कि आपने देखा होगा कोई कवि वगैरह जो है उनकी जो क्या होगी, उनकी जो कविता की जो चीज़ है ना वो आपकी उम्र के साथ साथ जैसे वो बड़े होते जाते हैं उसके अंदर आपको और मेच्योरिटी दिखेगी। ठीक है, fluid intelligence को थोड़ा और समझें अगर, तो इसमें आता है लॉजिक आपका, रीजनिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, और ये मिड लाइफ में आपकी क्या होगी, पीक पर होगी बिल्कुल।
यहाँ क्या आती है आपकी क्रिस्टलाइज में, जो चीज़ें आपके पास ऑलरेडी स्टोर हो चुकी हैं, जैसे वोकेबलरी आपकी टाइम के साथ बढ़ेगी, नॉलेज आपकी टाइम के साथ बढ़ेगी, किसी चीज़ में स्किल्ड आप बिल्कुल टाइम के साथ होंगे जब एक्सपीरियंस होगा आपको, ये आपकी क्या होगी, ओल्ड एज आते आते आपकी जो है वो बढ़ेगी इंटेलिजेंस। ठीक है, तो ये हमारा fluid intelligence और क्रिस्टल इंटेलिजेंस था आपका। बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही ईजी थ्योरी है अगर हम इसे समझें तो। डेली लाइफ में आप देखेंगे इसको तो हम बिल्कुल इसी तरीके से अपने इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ये आज का डिस्कशन था। अगर डिस्कशन पसंद आया हो तो ज़रूर आप इसे लाइक करें। ठीक है, अगर आप नए हैं चैनल पर तो ज़रूर Subscribe कीजिए चैनल को और बेल आइकन हिट करना बिल्कुल नहीं भूलें ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में, कंफ्यूजन हो तो कमेंट कीजिए। Thank you, keep learning, keep supporting.